तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के दिन की सबसे पहली अपडेट के साथ में, जो कि आईएमएफ की तरफ से निकल कर आ रही है। आपकी जानकारी के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आईएमएफ है क्या। आईएमएफ है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसके अंदर टोटल 119 देश रजिस्टर्ड हैं, यानी कि 119 देश आईएमएफ के मेंबर हैं। अब बात करें कि आईएमएफ का काम क्या होता है। जब भी किसी देश के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस होते हैं, ग्रोथ स्लो हो जाती है, तो उसको ये जो आईएमएफ है यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, ये उसको किसी प्रकार से हेल्प करता है। यानी कि या तो ये फंड प्रोवाइड करता है, लाइक अभी रिसेंटली बात करें तो आईएमएफ ने यूक्रेन की मदद के लिए, क्योंकि यूक्रेन भी आईएमएफ का मेंबर है, तो यूक्रेन की मदद के लिए 3 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट को अप्रूवल दे दी है। साथ ही साथ आज के दिन यहां पर आईएमएफ की जो मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टेलिना, उनकी तरफ से ओवरऑल वर्ल्ड की ग्रोथ है उसे यहां पर फोरकास्ट किया गया है और जो यहां पर नंबर्स निकल कर आए हैं वो काफी ज्यादा चौंकाने वाले हैं। बात करें कि ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इससे इंडियन StockMarket के ऊपर भी एक काफी बड़ा खतरा हमें देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहां पर जो आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टेलिना, उन्होंने क्लियरली कहा है कि the world face growing recession risk and a fundamental shift. तो यहां पर आईएमएफ की तरफ से क्लियरली यहां पर इसका रीजन भी बताया गया है कि उन्होंने यहां पर ग्रोथ जो फोरकास्ट करी है, यानी कि पहले जो ग्रोथ फोरकास्ट करी गई थी 3.2% की 2022 में, अब उसे घटाकर 2023 में 2.9% की कर दी गई है। और उसके पीछे का उन्होंने रीजन बताया कि वर्ल्ड यानी कि दुनिया अभी रिसेंटली कोविड नाइनटीन की सिचुएशन से उभरी है और उसके बाद ही ये मंदी का दौर और साथ ही साथ रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर हमें देखने को मिल रही है, ये एक स्लो ग्रोथ का सबसे बड़ा कारण बन सकती है। इसी को लेकर यहां पर क्लियरली आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर्स की तरफ से जो स्टेटमेंट निकल कर आया है कि वर्ल्ड को इस स्लो ग्रोथ के कारण लगभग 4 ट्रिलियन यूएस डॉलर का यहां पर नुकसान हो सकता है, यानी कि ग्रोथ में काफी बड़ी हमें रुकावट देखने को मिल सकती है। आप देख सकते हैं as much as as 4 trillion US dollar in global output is expected to be lost between now and 2026, equivalent to the size of German economy। यानी कि जर्मन की जितनी इकोनॉमी है उतना ही नुकसान पूरे वर्ल्ड को आने वाले एक साल में हो सकता है। तो काफी बड़ा खतरा मंडरा रहा है। आपको ध्यान हो तो रिसेंटली 2 दिन पहले मैंने आपके साथ एक अपडेट शेयर करी थी जिसमें वर्ल्ड बैंक की तरफ से जो इंडिया की ग्रोथ को भी फोरकास्ट किया गया था पहले 7.2%, उसे भी अब रिड्यूस कर दिया गया है और अब इंडिया की ग्रोथ जो फोरकास्ट करी गई है आने वाले एक साल के लिए उसे 6.2% कर दिया गया है। यानी कि ये जो चार ट्रिलियन यूएस डॉलर का नुकसान ओवरऑल वर्ल्ड को होगा, उसमें इंडिया की ग्रोथ भी कहीं ना कहीं एक स्लो मूवमेंट में आते हुए देखने को मिलेगी। बात करें कि इस बीच मार्केट को लेकर क्या मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं, तो यूएस 10 ईयर ट्रेजरी यील्ड के अंदर अगेन हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। यानी कि शॉर्ट टर्म में मार्केट के अंदर स्टेबिलिटी अभी बिल्कुल भी यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। तो यदि आप मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कुछ फंडामेंटल स्टॉक्स जो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ सजेस्ट करने वाला हूं, वहां पर आप निवेश कर सकते हैं और अपने पोर्टफोलियो को लॉन्ग टर्म पर्पस यानी कि आने वाले कम से कम तीन साल तक के लिए यहां पर निवेश कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले उन्हीं शेयर्स के बारे में जहां पर आप हर गिरावट में खरीदारी कर सकते हैं और मिनिमम तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सबसे पहली कंपनी की बात करें तो उसका नाम है एंजल वन लिमिटेड। जनवरी 2022 में ही ये कंपनी हमें StockMarket में लिस्ट होते हुए देखने को मिली थी और अभी तक कंपनी 25% के रिटर्न्स बनाकर दे चुकी है। इस कंपनी की खास बात यह है कि ये कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हमें देखने को मिलती है। और सबसे पहला एक और पॉइंट मैं यहाँ पर कवर करना चाहता हूँ कि इस वीडियो के अंदर जिस भी फंडामेंटल स्टॉक्स को हमने कवर किया है उनके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज 25% से ज़्यादा है, यानी कि ये यहाँ पर रिस्क फैक्टर बहुत कम है और प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर एंजल वन के भी अगर आप आरओसी और आरओई देखेंगे तो वो भी हमें 35% से लेकर 45% के बीच में देखने को मिलते हैं। उसके पीछे का रीज़न है कि एंजल वन भले ही कंपनी अभी StockMarket में लिस्ट हुई है, लेकिन अगर आप इसकी पिछले पाँच साल की सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो वो लगभग 40% से भी ज़्यादा की देखने को मिलती है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ 80% से भी ज़्यादा की देखने को मिलती है और साथ ही साथ इसका रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज देखेंगे तो वो भी हमें 30% से ज़्यादा का देखने को मिलता है, जिस कारण से इस कंपनी के अंदर आप डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पर्पज से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बात कर लेते हैं एंजल वन लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के लिए कौन सा दिन खास होने वाला है, तो 13 अक्टूबर के दिन कंपनी अपने फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर करेगी और साथ ही साथ डिविडेंड को लेकर भी अनाउंसमेंट करेगी। तो नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि क्या आपको एंजल वन के फाइनेंशियल रिजल्ट की कंप्लीट एनालिसिस वीडियो चाहिए या फिर नहीं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में जिसका नाम है माइंडट्री लिमिटेड। ये शेयर्स भी लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छा देखा जा सकता है, क्योंकि अगर हम माइंडट्री को भी कंप्लीट एनालिसिस करें तो इस कंपनी का भी return on capital employed and return on equity percentage हमें लगभग 30% से भी ज्यादा का देखने को मिलता है। उसके पीछे भी इस कंपनी के रीजन है कि कंपनी की सेल्स ग्रोथ पिछले 10 साल में भी हमें लगभग 20% की देखने को मिली है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 20% से भी ज़्यादा की है। सीएजीआर रेशियो भी कंपनी का काफ़ी अच्छा है और रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज भी 25% से ज़्यादा का हमें देखने को मिलता है। तो ओवरऑल ये कंपनी भी एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है, IT sector से कंपनी बिलोंग करती है। और बात करें इस कंपनी की तो यहाँ पर भी हमें 13 अक्टूबर के दिन कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं और माइंडट्री के भी जैसे ही फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएंगे सबसे पहले आपको हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे।
बढ़ते हैं नेक्स्ट शेयर्स की तरफ, जिसका नाम है टाटा एलेक्सी लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं टाटा एलेक्सी के फाइनेंशियल रिजल्ट के बारे में। 14 अक्टूबर के दिन हमें टाटा एलेक्सी के भी फाइनेंशियल रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और अगर टाटा एलेक्सी की भी परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो इस कंपनी के भी परफॉर्मेंस पिछले एक साल में काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिली है। वहीं इस कंपनी के भी अगर आरओसी और आरओई की बात करी जाए तो लगभग पैंतालीस प्रतिशत से भी ज़्यादा का हमें इनका आरओसी और आरओई देखने को मिलता है। इस कंपनी की भी अगर आप कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ देखेंगे और साथ ही साथ प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो वो हमें काफ़ी कंसिस्टेंसी के साथ में देखने को मिलती है। वहीं कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज भी हमें तीस प्रतिशत से ज़्यादा का देखने को मिलता है। तो ये टाटा ग्रुप की one of the best company है जिसकी परफॉर्मेंस पिछले कुछ दिनों में काफ़ी अच्छी रही है। तो टाटा एलेक्सी भी लॉन्ग टर्म के लिए आप इस शेयर्स को भी अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हुए चल सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट शेयर्स की तरफ, जिसका नाम है एशियन पेंट्स लिमिटेड। 20 अक्टूबर 2022 के दिन एशियन पेंट्स के फाइनेंशियल रिजल्ट हमें अनाउंस होते हुए देखने को मिलेंगे, जहां पर कंपनी अपने फाइनेंशियल रिजल्ट के साथ में डिविडेंड को लेकर भी अनाउंसमेंट करने वाली है। एशियन पेंट्स भी आप सभी के लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकती है for the long term prospectus, क्योंकि यहां पर भी अगर आप इस कंपनी का आरओसी और आरओई देखेंगे तो वो भी हमें बीस प्रतिशत से ज़्यादा का देखने को मिलता है। और साथ ही साथ एशियन पेंट्स के भी अगर आप compounding sales growth, compounding profit growth और यहाँ पर सीएजीआर रेशियो और रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज भी देखेंगे तो वो भी हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। तो ये तो बात हो गई Best Stocks के बारे में जो कि मंडे के लिए आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकते हैं, जहां पर आप एसआईपी कर सकते हैं और साथ ही साथ लॉन्ग टर्म पर्पज से वन टाइम इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स के बारे में जहां पर कुछ बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं सुजलॉन एनर्जी के बारे में, जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इस शेयर के अंदर एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है। लेकिन सबसे पहली अपडेट की बात करें तो सुजलॉन की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जिसमें सुजलॉन ने यहां पर क्लियरली इंडिकेट किया है कि सुजलॉन के जो प्रमोटर्स हैं, जो कि सन फार्मा के दिलीप संघवी हैं, जो कि दिलीप संघवी आपको पता होगा कि सन फार्मा के चेयरमैन हैं ये, ये भी राइट इशू के अंदर अप्लाई कर रहे हैं और यहां पर फुली पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बात करें कि यहां पर दिलीप संघवी जो कि 2015 के अंदर सुजलॉन के अंदर 23% का स्टेक इन्होंने खरीदा था लगभग 1800 करोड़ रुपए में, जब सुजलॉन पूरी तरीके से हमें डेप्ट में देखने को मिल रही थी। और अब इस कंपनी को डेप्ट फ्री करने के लिए और कर्ज से पूरी तरीके से बाहर निकालने के लिए अगेन यहां पर ये एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने का प्लान कर रहे हैं। वहीं साथ ही साथ सुजलॉन एनर्जी की कल के दिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग्स थी, जिसके आउटकम्स निकल कर आ चुके हैं और सुजलॉन एनर्जी के चेयरमैन तुलसी तांती के देहांत के बाद में अब यहां पर इनकी मैनेजमेंट टीम्स के अंदर कुछ यहां पर नए अपॉइंटमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। लाइक अगर हम बात करें तो यहां पर सुजलॉन के अब जो नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर्स होने वाले हैं उनका नाम विनोद आर तांती है। साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स में भी गिरीश आर तांती का नाम हमें देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ में एडिशनल डायरेक्टर्स की बात करें तो प्रणव तांती का नाम हमें देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ नए अपॉइंटमेंट यहाँ पर इस मैनेजमेंट टीम्स के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं, जो कि कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अगर आप कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो आपको भी पता होना चाहिए। अदरवाइज Suzlon के अंदर अभी फ्रेश पोजीशंस के लिए आप थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर सकते हैं। बात कर लेते हैं लास्ट शेयर के बारे में, जिसका नाम है Tata Power कंपनी लिमिटेड, जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कोई बड़े मूवमेंट तो देखने को नहीं मिले, लेकिन Tata Power की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जहां पर Tata Power आने वाले पांच सालों के अंदर राजस्थान के अंदर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रही है, यानी कि 8000 मेगावाट के तो यूनिटी स्केल प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाली है और साथ ही साथ 1000 मेगावाट के सोलर रूफटॉप और 1.5 लाख सोलर पंप को एस्टेब्लिश करने वाली है। तो यदि आप रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर निवेश करना चाहते हैं तो आप Tata Power के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।